हेलो एवरीवन, मैं इंट्रोड्यूस कर दूं अपने आप को। Myself Shalini Mishra, UGC NET qualified and assistant professor. और यहाँ इस लेसन में हम लोग बात कर रहे हैं ऑगस्ट कॉम्टे के बारे में। ऑगस्ट कॉम्टे जो कि फादर ऑफ sociology के रूप में जाने जाते हैं और इन्होंने वास्तव में समाजशास्त्र में अपना अतुलनीय योगदान दिया है। तो इनके Law Of Three Stages के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। यहाँ पे पिछले लेसन में हम लोग देख चुके हैं कि ऑगस्ट कॉम्टे के अनुसार तीन स्तरों से हमारा जो बौद्धिक विकास है वो हुआ है। वो चाहे समाज हो, चाहे समूह हो, चाहे वो सामाजिक संस्था हो या फिर पूरा पूरी दुनिया ही क्यों ना हो, है ना, मानव मन को मिला करके, मतलब हर चीज़ उन्होंने कहा तीन स्तरों से गुजर रही है। ठीक है, सामाजिक विचारधारा के क्षेत्र में कॉम्टे का ये जो तीन स्तरों का नियम है, इसका एक महत्वपूर्ण, ऑगस्ट कॉम्टे का महत्वपूर्ण योगदान है। इन्होंने बहुत ही कम उम्र में इस सिद्धांत को दिया और बताया। कॉम्टे लिखते हैं कि सभी समाजों में और सभी युगों में मानव के बौद्धिक विकास का अध्ययन करने से उस महान आधारभूत नियम का पता चलता है जिसके अधीन मनुष्य की बुद्धि आवश्यक रूप से होती है और जिसका एक ठोस प्रमाण हमारे संगठन के तथ्यों तथा हमारे ऐतिहासिक अनुभवों दोनों में हमको विद्यमान दिखता है। ये नियम इस प्रकार है कि हमारी प्रत्येक प्रमुख अवधारणा, हमारे ज्ञान की प्रत्येक शाखा एक के बाद एक तीन विभिन्न सैद्धांतिक दशाओं से होकर गुजरती है। पहला इन्होंने बताया थियोलॉजिकल, दूसरा बताया मेटाफिजिकल और तीसरा बताया पॉजिटिव स्टेज। ठीक है, थियोलॉजिकल और फिक्सिशियस स्टेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं this stage was the first stage of law of three stage. It characterized the world prior to thirteen hundred A D. According to Comte, in this stage all theoretical con- conception, whether general or special, bear a supernatural impress. It was believed that all the activities of men were guided and governed by supernatural power. In this stage, the social and the physical world was produced by God. At this stage, man's thinking was guided by theological dogmas. It was marked by lack of logical and orderly thinking. Theological thinking is characterized by unscientific outlook.
ये जो चरण है, ये तीनों चरणों में से सबसे पहला चरण हम देखते हैं। तेरह सौ ईसा पूर्व के विश्व की विशेषताओं के बारे में अगर हम बात करें तो इस अवस्था में कॉम्टे के अनुसार सभी सैद्धांतिक अवधारणाएँ, तो जो ये अवस्था बताई गई सैद्धांतिक या काल्पनिक चरण की बात जो की गई, तो इसमें कॉम्टे कहते हैं, कॉम्टे के अनुसार सभी सैद्धांतिक अवधारणाएँ चाहे सामान्य हो या विशेष, एक सुपरनेचुरल, एक प्राकृतिक प्रभाव रखती हैं। It was believed that all the activities of man were guided and governed by supernatural power. माना जाता था कि लोगों की जो सभी गतिविधियां हैं ये अलौकिक शक्ति द्वारा निर्देशित होती थी और शासित होती थी। इस अवस्था में सामाजिक और भौतिक दुनिया ईश्वर द्वारा निर्मित नहीं की गई थी, ईश्वर द्वारा निर्मित की गई थी, sorry. In this stage the social and the physical world was produced by God. ये ईश्वर द्वारा निर्माण इसका किया गया था। इस स्तर पर मनुष्य की सोच को सैद्धांतिक हठधर्मिता द्वारा निर्देशित किया गया था। ये तार्किक और व्यवस्थित सोच की कमी इसमें हमको दिखती है। Theological thinking is characterized by unscientific outlook. ये जो धर्मशास्त्रीय सोच है, ये विचारधारा है, ये अवैज्ञानिक दृष्टिकोण की विशेषता दिखाती है। A natural event was the main subject matter of theological thinking. The usual natural events tend man towards theological interpretation of the events. Unable to find the natural causes of different happenings, the theological man attributes them to imaginary or divine forces. This kind of explanation of natural events in divine or imaginary condition is known as theological thinking. Excess or absence of rain was believed to be due to godly pleasure or displeasure. Magic and totemism were given emphasis. एक प्राकृतिक घटना, a natural event was the main subject matter of theological thinking. धर्मशास्त्रीय जो विचारधारा थी उसका मुख्य विषय था, है ना, तो प्राकृतिक घटनाएं घटा करती थी। आ, प्राकृतिक धार्मिक अवस्था में जो सृष्टि की आवश्यक प्रकृति की खोज करने में या प्राकृतिक घटनाओं के घटित होने के सर्वप्रमुख तथा अंतिम कारणों, क्या उत्पत्ति के कारण है, क्या उद्देश्य है, इनको जानने के प्रयत्न में मनुष्य का जो मस्तिष्क है ये मान लेता है कि समस्त घटनाएँ जो घट रही हैं, वो चाहे प्राकृतिक हो चाहे हम देखें कि भौगोलिक हैं, है ना, तो वो जो भी घटनाएँ घट रही हैं वो सुपर नेचुरल बीइंग्स की तात्कालिक क्रियाओं का एक परिणाम है। ये जो थियोलॉजिकल स्टेज है, इस स्तर में समस्त चीज़ों को ईश्वर के प्रतिरूप के रूप में या किन्हीं अलौकिक प्राणियों की तात्कालिक क्रियाओं के परिणाम के रूप में देखा, माना या समझा जाता है। धारणा ये होती है कि समस्त चीज़ों का कार्य रूप अलौकिक शक्तियाँ जैसे देवी देवता या आत्मा, ये सब है तथा समस्त वस्तुओं में वही शक्ति व्याप्त है। पेड़ पौधे, जल प्रवाह, चर अचर आदि सभी में वही शक्तियाँ क्रियाशील होती हैं। प्राकृतिक घटनाओं के घटित होने में इस स्तर पर मानव को केवल एक ही कारण दिखाई देता है और वो कारण है देवी देवता या ऐसी ही अन्य अलौकिक शक्ति। ये विचार ठीक है या गलत, ये दूसरी बात है, परंतु इस स्तर पर इसी रूप में अपने आसपास के विषय में मनुष्य सोचता है और मानव तथा पशु में इसी चिंतन करने की शक्ति के आधार पर एक महान अंतर हमको देखने को मिलता है। तो जो भी प्राकृतिक घटनाएँ घटती थी, ये धर्मशास्त्रीय सोच का एक जो बेसिक सब्जेक्ट मैटर कहा जाए जो वो मुख्य विषय था। सामान्य प्राकृतिक घटनाएँ मनुष्य को घटनाओं की धार्मिक व्याख्या की ओर ले जाती थीं। विभिन्न घटनाओं के प्राकृतिक कारणों को खोजने में असमर्थ धर्म विज्ञानी उन्हें काल्पनिक या फिर दैवीय ताकतों को श्रेय दे देते हैं कि कुछ तो ऐसा हुआ है, इसके पीछे देवी देवता है या आत्मा है, इस टाइप से अलौकिक शक्ति को कारण मान लेते हैं जो भी प्राकृतिक घटनाएँ घट रही हैं। दैवी या काल्पनिक स्थितियों में प्राकृतिक घटनाओं के इस तरह के स्पष्टीकरण को धार्मिक सोच या, या थियोलॉजिकल थिंकिंग के रूप में जाना जाता है। एक्सेस और absence of rain was believed. ईश्वर की प्रसन्नता या अप्रसन्नता के कारण आ, या जो बहुत एकदम से आप देखिए कि बारिश आने लग गई, एकदम से तूफान आने लग गया, एकदम से जो है ये जो घटनाएँ घटती थी, तो इसको ये माना जाता था उस उस समय जो लोग मानते थे, जिसमें तर्क की कमी थी, विज्ञान नहीं था, तो यही मानते थे कि ईश्वर प्रसन्न है या फिर अप्रसन्न है।
तो जो ये घटनाएँ घट रही थी आ, इनका कारण आ, ऐसे लिया जाता था कि मतलब आ, कुछ तो ऐसी अलौकिक शक्तियाँ हैं, कुछ तो ऐसी देवी देवता या आत्मा है ना, इन सब चीज़ों में जो काल्पनिक एक चीज़ थी उसको माना जाता था। और फिर यहाँ पे क्या हुआ कि सेकंड चीज़ क्या आई, मैजिक एंड टोटेमिज्म, जादू और टोटमवाद पर ज़्यादा यहाँ पे जोर दिया जाने लगा ऐसे समाजों में, ऐसे स्तर पर। This stage was dominated by priest. It implied belief in another world wherein uh, reside the divine force which influenced and controlled all the events in this world. In other words, at this theological stage, all phenomena are attributed to some supernatural power. The concept of supernatural power itself passes through four sub-stages. कौन कौन सी स्टेज है? इस चरण में हम देखते हैं थियोलॉजिकल स्टेज में जो पुजारी होते थे, प्रीस्ट्स होते थे, उनका वर्चस्व हमको ज़्यादा दिखाई दे, देने को मिलता है, देखने को मिलता है। इसने दूसरी दुनिया में विश्वास पैदा किया जिसमें इस दुनिया की सभी घटनाओं को प्रभावित और नियंत्रित करने वाली दैवीय शक्तियों का निवास है। इस धर्मशास्त्रीय मंच पर दूसरे शब्दों में देखा जाए तो सभी घटनाओं को कुछ सुपरनेचुरल पावर के लिए जिम्मेदार, सुपरनेचुरल पावर जो होती है उनको जिम्मेदार ठहराया जाता है। अब सुपरनेचुरल पावर की जो अवधारणा है स्वयं चार उपचरणों से उपचरणों से होकर के गुजरती है। दूसरे शब्दों में कॉम्टे ने धर्मशास्त्रीय चरणों को चार चरणों में विभाजित किया। वो कौन कौन से चरण है तो चलिए देखते हैं। In other words, Comte had divided the theological stage into the following four stages. Fetishism, anthropomorphism और पॉलीथिज्म, मोनोथिज्म। तो ये चार हैं, मतलब चार रूप में हमारे सामने देखने को मिलती हैं। तो पहली स्टेज में हम देखते हैं फेटिज्म में हम देखते हैं it is the first and primary sub stage in theological thinking stage. In this stage men thought that in every object or thing God resided. Theism is a kind of belief that there exists some living spirit in the non-living objects. ये धार्मिक आ, सोच में या धार्मिक विचारधारा में हम देखते हैं कि प्रत्येक इस अवस्था में जो पुरुष है, जो मानव है, वो ये सोचता है कि प्रत्येक वस्तु या वस्तु में ईश्वर का निवास होता है। ये एक तरीके की जीवित सत्तावाद, मतलब एक तरीके की मान्यता है कि निर्जीव वस्तु में कुछ जीवित आत्मा मौजूद होती है। ये जो उपस्तर है, इस पर प्रत्येक चीज़ में एक जीवित सत्ता का अनुभव किया जाता है और उसी के अनुसार अनेक जादू टोनों पर विश्वास भी किया जाता है। दूसरा जो हमारा चरण है, उपचरण, एंथ्रोपोमोर्फिज्म। तो ये दूसरा चरण है, it is the second sub stage of theological stage with the gradual development in human thinking. There occurred a change or improvement in the human thinking which resulted in the development of this stage. द्वितीय उपस्तर पर मनुष्यों का जो मस्तिष्क है अधिक सुसंगठित होता है। इस कारण अनेक देवता व जादू टोनों आदि से मानव परेशान हो जाता है और उन्हें सम्मिलित रूप से देखने की भावना उत्पन्न होती है, जिसके फलस्वरूप जीवन के विभिन्न पहलुओं से संबंधित एक एक देवी देवता का जन्म होने लगता है। और यही बहुदेवत्ववाद का स्तर है, क्योंकि इसमें अनेक देवताओं पर विश्वास किया जाता है जो कि जीवन के विभिन्न पक्षों का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए टाइम कम है और हमें और डिटेल में बात करनी है इन चरणों के बारे में, तो हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट लेसन में। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। Thank you.